तो जैसा कि आप जानते हैं कि करोना वारेस महामारी के वज़े से आज पूरा दुनिया परिसान है उत्रस्त है इससे बचने के लिए लोग तमाम अलग अलग तरीके अपना रहें जैसे साबूं से बार-बार हां दोना सेनिटाइजर यूज करना मास लगाना इत्यादी आपक आज की वीडियो हम आपको बताएंगे कि चीनी से आप अलकोहल कैसे बनाएंगी दो लीटेर अलकोहल बनाने के लिए अब हम बनाते हैं सुगरवास सुगरवास मतलब कि पानी को ब्रूंदा ना मिलने हो गया सुगरवास इसमें हम 2 लीटर पानी डालेंगे आधा लिटर चीनी में याद रखें कि जब 2 लिटर पानी में आप आधा किलो चीनी मिलाएंगे तो उसका वलूम जो है 2 लिटर से ज़्यादा हो जाएगा इसलिए आपको चीनी और पानी को मिला के जो सुगर वास बनाएंगे वो दो लिटर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए ठीक है तो मैंने ऐसा कलोकुलेट किया है कि अगर आप 1.7 लिटर पानी डालेंगे अब आधा गिलो चीनी तो पूरा 2 लिटर यह हो जाएगा इस तरह से आप देख सकते हैं कि सुगर पूरी तरीके से घुल गया है गरम करने का सिप एक ही उद्दे से चीनी को घोलना ना कि इसको उबालना आपको इसको उबालने की कोई ज़रुत नहीं है अब हम इसको ठंडा होने देते हैं सुकरवास हमारा हो गया हत्यार अब इसमें डालेंगे इस्ट जो है मार्केट में कई प्रकार के आते हैं लेकिन अगर आप के वन वी वन वन सिक्स लेंगे तो अच्छा रहेगा अलकोहल बनाने के लिए इस जो है डारेक्ट डा हम पानी में इस तरह मिला के रखते हैं ताकि यह अच्छे तरह से हाइड्रेट हो जाए हम इसको इससे छोड़ देते हैं 15 मिनट के लिए जब तक यह इस्ट जो है 15 मिनट के लिए हमने भीगो के रखा हुआ है तब तक मैं इस सुगर वाश को इस बॉडल में टांसपर कर ल तो इस तरह से हमने एक धकन लगा दिया है इस धकन इक उपर हम लखेंगे एर लॉक और इसमें देखे दो पार्ट होते हैं इसको आप यहाँ पैसे लगा दीजिए और यह दूसरा पार्ट इसको पैसे रख दीजिए और इसमें आप डाल दीजिए थोड़ा सा पानी एर लॉक इसलिए है क्योंकि इसमें गैस नीचे से ऊपर तो जा सकती है लेकिन ऊपर से जो है गैस नीचे कोई भी चीज नहीं जा सकती है इसलिए हम एर लॉक का इस्तेमाल करते हैं अगर आपके पास इस तरह से एर लॉक सिस्टम नहीं है तो क्या करेंगे ठीक है उसके ल इस तरह से आप बलून लगा दीजे ठीक है बलून लगाने के बाद क्या होगा कि इसमें CO2 गैस निकलेगी तो यह बड़ा होता जाएगा कुछ इस तरह से हो जाएगा एक दो दिन में ठीक है तो हर बीच दो तीन दिन में सचरी अप बलून को निकाल के दूसरा बलून डाल देजे अब इसको 7 से लेकर 10 तक इस तरह से छोड़ देंगे और हर दूसरे तिसरे दिन इसको जो है इस तरह से पहलाते रहेंगे अब आपको बताते हैं कि सुगर से अल्कॉ Triple बनता कैसे है तो कुछ सुक्रोज में क्या होता है कि दो चीजे होती है गुल्गोज और फ्रक्टोज दोनों का अगर chemical structure देखेंगे तो इस प्रकार से होता है जो निचुरल इस तरह से जूड़े होते हैं तो एक तरह से अक्सीजन के थुरू इस तरह से जूड़े होते हैं ठीक है अब हम जो है इसमें डालते हैं इस्ट ठीक है अब हम इसमें डालते हैं इस्ट इस्ट में डालने के बाद क्या होता है कि यह भी ब्रेक हो जाएगा यह भी ब्रेक हो ज गैस, carbon dioxide gas, जो इसमें जो है alcohol बनेगा, वो नीचे रहेगा, जो gas बनेगा, वो जो है उपर से निकल जाएगा, वो होगा carbon dioxide, अब आपको दिखाते हैं, इस्ट, इस्ट क्या है, इस्ट क्या है थे कि जो छोटी-छोटी दाने आप देख रहे हैं, इसके अंदर जो है धेट सारी इस्ट, एक दाने के अंदर धेट सारी इस्ट भरे हुए हैं, इस्ट क्या होता है कि एक single cell organism है, जैसे कि हमारे आपके सरीर में multiple cells हैं, उसी पकार से यह single cell organism है, इस इस्ट का काम क्या है कि जब भी कोई glucose या fructose जैसी चीज़ों के साथ रख दिया जाए, तो इसको जो है alcohol और करवंडाय एक्साइट गैस में convert कर देता है, इस पक्रिया को fermentation बोलते हैं, ठीक है, अब यह glucose और फ्रक्टोस क्या होता है कि आप किसी भी रूप में हो, जव में हो, अंगूर में हो, किसी भी रूप में हो, तो वो जो है इस चीज़ को जो है alcohol में convert कर देता है, तो इस तरह स आप किसी भी जव या गिहूं से भी alcohol इस्ट के सहयता से बना सकते हैं, 24 गंटे हो गया है, मैं इसको एक बार इसको घुमा देता हूँ, अब देखिए, कितना तेज करवंडाय एक्साइट गैस निकल रहा है यहां से, ओके, तो यह जो है दस दिन हो गया है, सुगर वास को रखे हुए, हमने जो है, एक या दो बार से हमने मिलाया है, जितनी बार आप मिलाते हैं इसमें, उतनी बार आप जो है, यहां से निकल रही है, एक चीज में आपको और भी दिखाता हूँ, कि दस दिन में पूरा रियक्सिन इसमें कम्प्रीट हो जाता है, अगर दस दिन मे नहीं होता है तो आप इसको टेस्ट करके जान सकते हैं कि इसमें जो है इस्ट अभी इसमें जिंदा है या नहीं है ठीक है इसको करने के लिए हम थोड़ा से इसमें सुगर डालेंगे तो सुगर डालने के बाद क्या होगा कि अगर इसमें इस्ट होगा अभी ठीक है तो इसमे इसमें आवाज भी आ रहा है आप सुनिए ध्यान से इसका मतलब यह हुआ कि अभी इसमें इस्ट पर्यात है जो इसको हम एक दू दिन तक और रख सकते हैं अब हम इसको जो है इंडक्षन पर रख के 50 चंटी ग्रेट तक गरम करेंगे गरम इसलिए करेंगे ताकि इसमें मर जाए और इसका जो रियक्षन है इस्टाफ हो जाए ठीक है इसका बंग कर देते हैं यह गरम हो चुका है और इस तरह से इसमें इस जितने भी थे उमर चुके हैं अगला इस्टेप है कि आप इसको च्छान लेए जबी में करके देखाऊंगा च्छान एक बाद जो बचेगा वह आपका दारू तयार है आपका सराप तयार है और जितन है इसमें फ्लेवर डालने का जो मैं फ्लेवर नहीं डाल रहा हूं तो यह जो है ठंडा हो गया है रूम टंपरेचर पर आ गया है अगला इसको प्यूरिफाइब करने के लिए हमारे पास एक सलूसान है इसका नाम है टर्बो क्लीनर अगर कुछ भी नहीं है आपके पास तो इसे बनता है यह जो पूरा Solution है A & B इसको जो है यह 20 लिटर के लिए 20-25 लीटर के लिए है हमने सिर्फ दो लिटर लिया है इसलिए हम को जो है उसी मातरा में हमको कम डालना है तो हम जो है 1.500 इसमें डाल रहे हैं पानी को यूज़ कर सकते हैं तो यह वार्म होना चाहिए थोड़ा सा गुनगुना होना चाहिए तो 5 ml हम इसको यूज़ करते हैं लगबग 24 गंटे हो गया है और मैं देख रहा हूं कि आप ख्लेरली देख सकते हैं कि यह सलूसन जो है ख्लेर हो गया है और नीचे हैं सेडिमेंट जो गिस्ट के पार्ट से सब नीचे बैठ गया है अब मैं इसको करूंगा फिल्टर इस तरह से हमने यह फिल्टर कर लिया है तो कि बहुत सबें नहीं किया है कि इतने प्रयाप थे आप सब को दिखाने के लिए我說 सुगरवास बनाने पाद done filter करने के बाद जब भी एतनाल बन्ता थ इतनाल के बड़े भाई जय से आइस प्रोर्पेनाल और aşञे जोगे बड़े बाइए जैसे मेखिल अथिल अल oppression यंक्ला बन जाते है कि जो जो है एक जहर का कान करता है जो मुख रुप से जहर बनता इसके साथ में उस जहर का नाम है मेथिल अलकोहल छोटा कार्बन वाला होता है यह कार्बन वाला होता है तो उसको निकालना जरूरी होता है तो अब हम उस निकालने के जो प्रक्रिया उसको बोलते हैं distillation distiller आप बना बनाया खरी सकते हैं market में आपको 5000-10000 उपए में आते हैं और आप इससरा से देशी जुगारतर के भी घर भी बना सकते हैं जो जैसे कमें आपको बता रहा हूं कापर का ट्यूब होता है यह मैंने जो है इन दोनों को मिला के हमने चाहिए प्राइस यह है 13 डालर का है अगर आप उसको मार्केट में खरीदना चाहते हैं तो आप जो भी रेफ्रिजरेटर के जो रेपेर की दुपाने होती हैं आप वहां से खरी सकते हैं एक ट्यूब जो है इसके चोर पर यहां पर डाल दीजिए और दूसरा चोर जो है किसी प्रेसर कुकर में इस तरह से डाल दीजिए और हमारे पास इंडेक्शन मशीन में एलमोनियम इससे काम नहीं करता है इसके जगे हमने दूसरा अपरेटरर सी वज़ ओधर है अभी मैं आपको दिखाऊंग अगर आपको पीने के उद्देश से बना रहे हैं तो इस सुगरवास को आपको फिल्टर करने की जोरत नहीं जैसे कि मैंने फिल्टर कर दिया था फिल्टर करने से क्या होता है उसका जो टेस्ट होता है फ्लेवर होता है उस चला जाता है लेकिन अगर आपको hand sanitizer बनाना है तो आप इसको filter करने के बाद इस pressure cooker के अंदर डाल दें और इस जो है जो copper का जो coil है, scooper हम जो है इसमें हम पानी मिला देते हैं, आप किसी आप बाल्टी में भी रख सकते हैं इसको और इसमें हम मिला देते हैं, फिर ए हमारा pressure cooker, इसको हमने heat on कर दिया है, अब यहां से जो है, यह जो है जो है जो भी हमारा sugar वास था यहां से boil होगा फिर इस tube के वाप के थूरू जो है वेपर बनके इसमें आएगा फिर ठंडा होएगा फिर जो है हम यहाँ से कलेक्ट करेंगे इसको तो इसमें जब भी boil होगा आपका यह sugar wash तो इसमें जो है इस tube के थूरू वेपर बनके आएगा जब भी दर पहुंचेगा तो चुकि यह ठंडा है तो condensed होकर लिक्विड बन जाएगा फिर इस tube के माध्यम से हम उस लिक्विड के इस fraction में कलेक्ट कर लेंगे और ऐसे भी तो अगर आपको पूरा जो यह डिस्ट्लियर मसीन जो आती हो भी पांस से दस जार उपए का थी आप भी ले सकते हैं तो आप देख सकते हैं यह जो है बॉइल का अब यह वेपर जहां से आना सुरू हो गया है और इस तरह से आप ट्यूब में भी देख सकते हैं कि देख रहा होगा आपको कि मुझे दिखाई देगा है ठीक रहा है यहां पर भी आ गया है ठंडा होके लिक्विड बन गया है अब इस त्यूब के माध्यम से में इसको कलिक करेंगे अगर आप इसको पीने के परपस से या हैंड सेनेटाइजर के परपस से बनाएं तो सुरू के जो है पचास एमल इसको अलग कर ले रहा हूं तो इस तरह से हमने जो है जो पहला फ्रेक्शन लगभग 20-25 एमल हमने अलग करके रखा हुआ है उसमें इतनाल हो सकता है तो बाक और अगर आप इसमें से जो जो इतनाल निकाले का सबसे अच्छा तरीका यही है कि आप उसको पहले लो आच में गरम करें क्योंकि में जो बॉलिंग प्वाइंट होता है वह जो है सबसे पहले इतनाल ही आएगा जब आप 50 एमल फ्रेक्शन कर लें उसके बाद टेंपरा द कि इसमें कॉसिस कर रहें कि मेंख को इंटार बनाने के लिए सबसे यह अच्छा होना चाहिए तो जब भी आप यह एक्स्रमेंट करें पानी है वह अपने बिचमार्फ टाला था इसको बीच बीच में बदलते रहें क्योंकि वह और में आपको टेंपरेचर के भी दिखा द तो मैं इसका पानी बदलने जा रहा हूं, इसमें बरफ ही डालूंगा, तो जब भी आप इसकी करना बीच बीच में तीन fraction collect किये हैं, पहला fraction लगबग 10 ml के आशपास है, और दूसरा लगबग 80-90 ml है और तीसरा बाकी के अमने इस तिसरे fraction इसमें collect किये हैं, तो पहला fraction इसमें methanol होने की संभावना है, जो पहला fraction होता है, उसमें methanol part होता है, तो उसको हम फ्येक देते हैं, क्योंकि इसमें ये poisonous ह होता है और यह जो है इसको पीने से जो है आपको अंधा बना सकता है बाकि आप चाहे हैंड सनेटाइजर के लिए या तो पीने के लिए बनाईए तो आप जो है दूसरा और तीसरा फ्रेक्शन ही यूज कर सकते हैं और मैं आपको एक यह दिखा दू कि जो पहला फ्रेक्शन ह कितना है उसको करने के लिए हम जो हाईकर मीटर का इस्तिमाल करेंगे और ये हैं आधे मेटर हैं है परसेंटेज आप चेक कर सकते हैं इसको डालने के लिए आपको आसान इसमें डालना है तो आप देख सकतेंगे ये जो है 30 से ज्यादा चालिस से कम है लगवख 35 परसेंट के पास पास रखा है यह तो इसमें जो एथनाल की मात्रा है वो लगभग 35% है जो कि हैंट सेनिटाइजर बनाने के लिए का आपको कम से कम जो है 70% एथनाल चाहिए तो उसके लिए जो है हम आपको हम क्या करने जा रहे हैं कि हम इसको फिर से जो है डिस्टिल करेंगे जो यह वाला बड़ा वाला फ्रेक्शन है इसको हम जो है फिर से फ्रेक्शन फ्रिक्से फिर से जो है डिस्टिल करने जा रहे हैं यह वाले भी डाल देते हैं ठीक है यह वाला फ्रेक्शन अब अभी मैं बचा लेता हूं टेस्ट के लिए बताएंगे तेस्ट करेंगे इसमें इसमें वेतनाल हाइक नहीं है और दूसरे राउंड का यह जो दूसरा फ्रेक्शन है दूसरे राउंड का यह तिसरा फ्रेक्शन है सबसे पहला काम एसमें लगारी टेस्ट करेंगे कि यह अलकोहलाइब इसमें कितना है कि अगलन है ऐसे बजलांग अधि प्ली अगयां तो इस यह जो लगभग के 70% मैं आपको दिखा देता हूं पास से तो यह देख सकते हैं कि यह सबतर परसेंट है ठीक है इसमें जो एथनाल की मात्रा है वो 70% है अब हम करेंगे यह तेस्ट जो कि जो हमने इतनाल बनाया था वो बना है कि नहीं और पहला टेस्ट है उस टेस्ट का नाम है फा ब्ल्यू कलर का फ्लेम आता है ठीक है तो हम देखते हैं किसमें क्या होता है त्रीम इथनाल का है जो पहला वाला फ्रेक्शन है वो यह है तो पताने यह जली नहीं रहा है मजुले के थोड़ा से जल रहा है ए पहला वालो फ्रेक्शन है वो नहीं चल रहा है मैं और त्राइक करते हुए है है कि महाने कद्ट है जए जो फ्लेशन रहा है और ये जो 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 इतनाल का में फ्रेक्शन है पहला वाला और वालों ये जो दूसरा फ्र headphones इन दोनों में यह सेनेटाइजर जो मैंने अपने पिछले वीडियो में एक बार बना के दिखा चुका हूँ यह वही का है तो मैं इसको भी एक टेस्ट वरके देखा देता हूं आपको आज कल मैं काफी सोचल मेडिया में एक वीडियो देख रहां मैं इस उत्रों आपको भी कि इसमें 30 परसेंट ग्लिस्राल है और 70 परसेंट जो है जब भी हम हैं सेनेटाइजर हाथ में लगाते हैं तो बहुत केरफूल रहना चाहिए कि ऐसे में क्या होते है कि इसमें आग है लेकिन आपको दिखता नहीं है लेकिन जब आप इस तरह से आप देखोगे आग लग ज अब हम आपको बताते हैं कि एथनाल का इंपार्टेंस का है हमारे दैनिक जीवन में एथनाल एक ऐसा केमिकल है जो एक बहुत अच्छा साल्वेंट है साल्वेंट का मतलब होता है कि उसमें कोई घोलो बहुत अच्छी से मिल जाता है तो उसको इस एडवांटेस को आप जैसे बनता है लेकिन आप बना सकते हैं और इसका डिस इंफेक्टेंट जैसे कि अगर हैंड सेनिटाइजर आप बना सकते हैं हैं मैंने बहुत अच्छा वीडियो बनाया हुआ है हमारे इस चैनल पर है इसे आप मैं आई बटम पर दे जोगा आप वहां से देख लिजेगा सकते हैं जो कुछ मेडिसिनल इंपार्टएंस इसका वह भी बना सकते हैं और इसका जो लिकर डिपार्टमेंट भी वाइन जो भी बनाते हैं वह वह तो बनीसक्ता है इसके लावा, गैसुलीन चुकि यह जो है हाईली फ्लीम एबल होता है तिससे हम जए कि जैसे अग्यास ह भी चीज इवन पर्फीम तो उसके लिए लाइसेंसिंग की जुरुत पड़ती है तो इस चीज को ध्यान दीजागा तो आप इसको लाइसेंस लिए बगर काम नहीं कर सकते हैं ठीक है एक दो और फनी मैई जी के मैं सोच रहा था आपको भी दिखा देता हूं देखते हैं अईगर देखते हैं